हेलो फ्रेंड, आज हम ग्रामसी के बारे में पढ़ेंगे, एंटोनियो ग्रामसी। उनका जो टाइम पीरियड रहा है अठारह सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ सैंतीस के बीच में रहा है। बहुत ही कम समय के लिए इनका जीवन पीरियड रहा। तो और ये मुसोलिनी के समकालीन थे और मुसोलिनी के कारण ही उनको जेल जाना पड़ा और वहीं इनकी अंतोगत्ता मृत्यु हो गई। और ऐसा कहा जाता है कि मार्क्स के बाद मार्क्सिज्म में दूसरे जो महान थिंकर हैं ग्रामसी है। ग्रामसी बेसिकली अपनी हेजमनी कॉन्सेप्ट के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने हेजमनी का कॉन्सेप्ट दिया है और उन्होंने जो अधिसंरचना होती है, सुपर स्ट्रक्चर होती है, उसे भी एक बहुत महत्वपूर्ण कंपोनेंट माना है। तो मार्क्स बोलता है कि economic structure is basic structure और all other structure, for example media, state, school, ये सब इकोनॉमिक स्ट्रक्चर पर ही बेस्ड है। लेकिन लेकिन ग्रामसी क्या कहते हैं कि economic structure is basic structure. Gramsci इस मार्क्स के डिस्कशन थे तो अपना सरोकार रखते हैं कि basic structure, economic structure is the basic structure. लेकिन जो अदर इंस्टीट्यूशन है, for example state, media, school, church, ये सब अपना इंडिपेंडेंट अस्तित्व रखते हैं और ये इकोनॉमिक स्ट्रक्चर पर डिपेंडेंट नहीं है, बल्कि ये इनका खुद का एक एग्जिस्टेंस है। तो चलिए ग्रामसी के बारे में और बहुत सारी चीज़ जानेंगे। तो सबसे पहले जीवन परिचय के बारे में देखते हैं, लाइफ स्केच। ग्रामसी का जन्म 22 जनवरी अठारह सौ इक्यानवे को इटली के सार्डिनिया प्रांत के अलेस गांव में हुआ था। उनका पिता एक राजस्व अधिकारी थे। उन्नीस सौ में उनके पिता को उनके राजनीतिक विरोधियों द्वारा भ्रष्टाचार के झूठे मामले में जेल भिजवा दिया गया। इसके बाद ग्रामसी परिवार की आर्थिक स्थिति खराब होती गई। ग्रामसी की माँ ने बड़े कठिन हालातों में उसका पालन पोषण किया। उसने ग्रामसी को गांव के स्कूल में भेजना शुरू कर दिया। जब ग्रामसी का पिता जेल से छूटा तो उसके परिवार की आर्थिक स्थिति में कुछ सुधार आया और ग्रामसी ने अपनी प्राथमिक शिक्षा पूरी करके उन्नीस सौ आठ में कगलियारी के उच्च विद्यालय में। तो नेक्स्ट है, ग्रामसी पर उसके बड़े भाई जेनारो का काफ़ी प्रभाव रहा। जेनारो एक समाजवादी लड़ाका था। उसने ग्रामसी को राजनीतिक शिक्षा दी। इस दौरान उसने इटली की साम्राज्यवाद के अधीन दुर्दशा को भी करीब से देखा और समझा। यहीं से उसके मन में सामाजिक परिवर्तन की लालसा ने जन्म लिया। लेकिन इस समय ग्रामसी के लिए यह उचित नहीं था कि वह समाजवाद विरोधी गतिविधियों में अपना समय व्यतीत करे। अपनी स्कूली शिक्षा पूरी करने के बाद ग्रामसी ने 1911 में तुरिन विश्वविद्यालय में प्रवेश लिया। यहाँ पर रहकर ग्रामसी की समाजवादी विचारधारा में गहरी रुचि हो गई। वह क्रोसे की इस विचारधारा से भी परिचित हुआ कि मनुष्य को धर्म के बिना भी जीना चाहिए। 1913 में ग्रामसी ने इटालियन समाजवादी पार्टी की सदस्यता ग्रहण की और सोशलिस्ट यूथ ग्रुप के सदस्य के रूप में राजनीतिक विवादों में बढ़ चढ़कर भाग लेने लगा।
उसने अवंती पत्रिका में अपने कई लेख भी प्रकाशित कराए और ग्रीदो डेल पोपोलो नामक पत्रिका का संपादन भी आरंभ कर दिया। 1915 से 1917 तक उसने मार्क्स की रचनाओं का अध्ययन किया और रूसी क्रांति से प्रेरणा भी ग्रहण की। 1917 में उसे टूरिन सोशलिस्ट पार्टी का नेता चुन लिया गया और उसकी राजनीति में सक्रिय भूमिका आरंभ हो गई। इसके बाद उसने इटली में समाजवादी क्रांति को सफल बनाने के लिए श्रमिकों में क्रांतिकारी चेतना का सूत्रपात किया। उसने बताया कि मजदूरों के कष्टों का कारण पूंजीवाद ही है। उसने भी सर्वहारा वर्ग की तानाशाही स्थापित करने की बात का समर्थन किया। प्रथम विश्व युद्ध के बाद जब इटली में चारों तरफ़ अराजकता का वातावरण था तो उसने इटली में मजदूर परिषदों के निर्माण पर ज़ोर दिया ताकि देश को आर्थिक अराजकता और साम्राज्यवाद से मुक्त कराया जा सके। इसके लिए उसने 1921 में पार्टी संगठन पर अधिक ज़ोर देना शुरू कर दिया और वह कोमिंटाउन से जुड़ गया। लेकिन 1923 में मुसोलिनी ने समाज या साम्यवादियों को पकड़कर जेल में डाल दिया। अपनी गिरफ्तारी से बचने के लिए इस दौरान ग्रामसी रूस में ही रहा और उसके बाद ऑस्ट्रिया चला गया और इटालियन साम्यवादी पार्टी को नेतृत्व प्रदान करने में जुट गया। साम्यवादियों पर किए गए मुसोलिनी के अत्याचारों से मुक्ति पाने के लिए उसने मजदूर वर्ग को नए सिरे से संगठित करने के प्रयास फिर से शुरू कर दिए और 1926 में मजदूरों और किसानों को क्रांतिकारी परिषदों के निर्माण का बिगुल बजाया। ग्रामसी की क्रांतिकारी गतिविधियों के कारण उसे 1926 में जेल में डाल दिया गया, लेकिन आरोप साबित न होने के कारण उसे रिहा कर दिया गया। उन्नीस सौ सत्ताईस को उस पर नए सिरे से आरोप लगाकर उसे आजीवन कारावास का दंड दिया गया। जेल में उसे कठोर शारीरिक यातनाएँ दी गईं। जेल में रहकर ही उसने राजनीतिक विचारों का पोषण किया। उसके अधिकतर विचार प्रिजन नोट्स के रूप में इसी दौरान प्रतिपादित हुए। यहाँ पर लगातार गिरते स्वास्थ्य के कारण ग्रामसी को 27 अप्रैल 1927 को दिमाग की ग्रंथि फट जाने के कारण मृत्यु हो गई। एक व्यवहारिक मार्क्सवादी और लोकतांत्रिक केंद्रीयवाद की विचारधारा के प्रबल समर्थक ग्रामसी प्रभात के तारे की तरह अल्पायु में ही अपनी पहचान राजनीतिक चिंतन के क्षितिज में कायम कर गए। एंटोनियो ग्रामसी इटली के रहने वाले थे। वे महान मार्क्सवादी विचारक, इटली कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक तथा इटालियन संसद के सदस्य वे नव मार्क्सवादी भाषा विज्ञानी व मानववादी थे। 1926 में मुसोलिनी की फासिस्ट सरकार ने इन्हें बंदी बना लिया। स्वयं मुसोलिनी व सरकार, सरकारी वकील की दलील थी कि हमें इस प्रकार के मस्तिष्क को आगामी 20 वर्षों तक के लिए काम करने से रोकना होगा। परिणाम स्वरूप ग्रामसी को 20 वर्ष की सजा दी गई। खराब स्वास्थ्य और बीमारियों की वजह से उन्नीस सौ सैंतीस में कारावास जैसी परिस्थितियों में ही उनकी मृत्यु हो गई। ग्रामसी कार्ल मार्क्स के साम्यवाद, हीगल की चेतना व इटली के विद्वान बेनेडेटो क्रोसो की नागरिक समाज की यानी सिविल सोसाइटी की, सिविल सोसाइटी की अवधारणा से प्रभावित थे। ग्रामसी ने अपनी संकल्पनाओं के अधिकांश शब्दावली मैक्साबली मैकियावेली व क्रोसे से ली है। ग्रामसी हिगेलियन मार्क्सवाद का अग्रणी विद्वान है।
ग्रामसी ने मार्क्सवाद को हेगेलियन तरीके से समझने का प्रयास किया। ग्रामसी की रचनाएँ देख लेते हैं। तो द प्रिजन नोटबुक ये उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रकाशित होती है। ये नोट्स ग्रामसी ने 1926 से उन्नीस सौ सैंतीस के बीच में जेल में रहकर लिखे थे, जो उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रकाशित हो पाए। मॉडर्न प्रिंस ये अधूरी रह गई मैकियावेली की प्रिंस से प्रभावित। तो इस प्रकार मैकियावेली प्रिंस के माध्यम से इटली का पुनरुद्धार करना चाहता था, उसी प्रकार मैं क्या सॉरी ग्रामसी मॉडर्न प्रिंस के माध्यम से इटली का पुनरुद्धार करना चाहता था। हालांकि जो ग्रामसी का मॉडर्न प्रिंस होगा ये कोई व्यक्ति नहीं होगा, ये कोई व्यक्ति नहीं होगा बल्कि कम्युनिस्ट पार्टी होगी, कम्युनिस्ट पार्टी होगी। The revolution against Das Kapital 1917, Das Kapital के विरुद्ध क्रांति, यह पुस्तक नहीं लेख है जो उन्होंने रूस की बोल्शेविक क्रांति के समय लिखा। इसमें मार्क्स के ऐतिहासिक और भौतिकवादी अवधारणाओं की आलोचना की गई। A great and terrible word colon the pre prison letters उन्नीस सौ अठारह से उन्नीस सौ छब्बीस। उन्नीस सौ चौदह में ग्रामसी ने ग्रीदो डेल पोपोलो नामक पत्रिका का संपादन किया। ग्रामसी के मुख्य विचार तो कल्चरल हेजेमनी या हेजेमनी का कॉन्सेप्ट दिया है, सांस्कृतिक प्रभुत्व का कॉन्सेप्ट दिया है, फिर नागरिक समाज व राजनीतिक समाज यानी पॉलिटिकल सोसाइटी और सिविल सोसाइटी का कॉन्सेप्ट क्लियर किया है। फिर आधुनिक राजकुमार मॉडर्न प्रिंस का कॉन्सेप्ट देते हैं जो कि एक पॉलिटिकल पार्टी होगी, कोई व्यक्ति विशेष नहीं होगा। स्थितियों का युद्ध व दांव पेंच गतिशील का युद्ध, तो war of manoeuvre, war of manoeuvre and war of position. पारंपरिक बुद्धिजीवी व जैविक सावयव बुद्धिजीवी में अंतर करता है। तो जो ट्रेडिशनल इंटेलेक्चुअल्स होते हैं और जो ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल होते हैं उनमें क्या अंतर होता है, मार्क्स ग्रामसी ने बताया है। बुद्धि का निराशावाद, इच्छा शक्ति का आशावाद, ग्रामसी का नव मार्क्सवाद, कार्ल मार्क्स व ग्रामसी में वैचारिक अंतर क्या है इसको देखते हैं। तो ग्रामसी ने मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद व आर्थिक नियतिवाद, इतिहास की आर्थिक व्याख्या को नकार दिया, क्योंकि मार्क्स केवल आर्थिक प्रणाली अर्थात भौतिक तत्वों को ही सामाजिक व राजनीतिक परिवर्तन का आधार मानता है। ग्रामसी भौतिक तत्वों के अलावा राजनीति, धर्म, शिक्षा, संस्कृति आदि तत्वों को भी महत्वपूर्ण मानता है, जो पहले बताया था मैं। मार्क्स केवल आधार बेस को ही महत्वपूर्ण मानता है तथा अधिसंरचनाओं यानी सुपर स्ट्रक्चर को कोई महत्व नहीं देता, जबकि ग्रामसी आधार के साथ साथ अधिसंरचनाओं को भी महत्वपूर्ण मानता है। इसलिए ग्रामसी को सुपर स्ट्रक्चर्स अधिसंरचनाओं का सिद्धांतकार कहा जाता है। मार्क्स अधिसंरचनाओं में कोई भेद नहीं करता, जबकि ग्रामसी ग्रामसी ने दो भागों, नागरिक समाज व नागरिक नागरिक समाज व राजनीतिक समाज में बांट देता है। ग्रामसी ने नागरिक समाज व राजनीतिक समाज शब्द हीगल से लिए हैं। मार्क्स क्रांति में सिर्फ मजदूरों को महत्व देता है, जबकि ग्रामसी मजदूरों के साथ साथ किसानों को भी सर्वहारा में शामिल करता है। इस मामले में वो माओ का अग्रणी है। मार्क्स के अनुसार क्रांति सिर्फ उद्योग प्रधान देशों में होगी। ग्रामसी ने अपने लेख the revolution against Das Kapital 1917 में कहा कि रूस जैसे सामंती समाज में भी क्रांति हो सकती है। जहां मार्क्स सर्वहारा में स्वतः चेतना की बात करता है, वहीं ग्रामसी चेतना लाने में बुद्धिजीवियों, जैविक बुद्धिजीवियों में ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल्स को महत्वपूर्ण मानता है। मार्क्स के विपरीत ग्रामसी विचारधारा यानी साम्यवादी विचारधारा, कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी व राजनीतिक दल साम्यवादी पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी को आवश्यक मानता है। लेनिन से इस प्रकार साम्य रखता है कौन? ग्रामसी। मार्क्स सृष्टि के मूल तत्व के रूप में भौतिक पदार्थ यानी मैटर को स्वीकार करता है, जबकि हीगल चेतन तत्व आइडिया को। ग्रामसी दोनों को महत्व देता है। ग्रामसी रूस के मार्क्सवादी विचारक बुखारिन की पुस्तक the theory of historical materialism 1926 में वर्णित दार्शनिक भौतिकवाद यानी आइडियोलॉजिकल मटेरियलिज्म की आलोचना करता है। ग्रामसी ने बुखारिन के कठोर द्वंद्वात्मक भौतिकवाद के सिद्धांत को स्वीकार कर अपना ऐतिहासिक सापेक्षतावाद हिस्टोरिकल रिलेटिविज्म का सिद्धांत प्रस्तुत किया। मार्क्स राज्य को स्वतः नहीं मानता, जबकि ग्रामसी राज्य की स्वायत्तता को स्वीकार करता। ग्रामसी ने सामाजिक परिवर्तन में वैचारिक संघर्ष को महत्वपूर्ण स्थान दिया है। मार्क्स बाद में मार्क्सवाद में उपयुक्त परिवर्तनों का आगाज करने के कारण ही ग्रामसी नव मार्क्सवाद का प्रणेता कहलाता है। नागरिक समाज और राजनीतिक समाज यानी सिविल सोसाइटी और पॉलिटिकल सोसाइटी में क्या अंतर? ग्रामसी द्वारा वर्णित पूंजीवादी या बुर्जुआ समाज, तो बुर्जुआ समाज इसमें आधार बेस में क्या होता है? Mode of production, mode of production यानी economic structure is basic structure. फिर संरचनाएं यानी सुपर स्ट्रक्चर में कौन कौन आता है? तो राज्य आता है, सरकार आती है, कानून, शिक्षा, धर्म, कलाएं, संस्कृति, प्रथाएं। तो ये हेजमनी की संरचनाएं हैं, है ना, प्रधान की संरचनाएं हैं। अब देखते जाइएगा संरचनाएं सुपर स्ट्रक्चर से ही निकल कर नागरिक समाज बनता है और राजनीतिक समाज बनता है। नागरिक समाज में कौन कौन आते हैं यानी सिविल सोसाइटी में कौन कौन आते हैं? तो परिवार आता है, शिक्षण संस्थाएं आती हैं, फॉर एग्जाम्पल स्कूल, विश्वविद्यालय आदि। धार्मिक संस्थाएं आती हैं, जैसे चर्च हो गई, फिर मीडिया, इसमें फिर निजी संस्थाएं भी आ जाती हैं और वैधता संस्थापक संरचनाएं, ये लेजिटिमेशन स्ट्रक्चर, लेजिटिमेशन स्ट्रक्चर ये basically private institution, private institution और ये लेजिटिमेसी का क्रिएशन करती है। तो परिवार में जब एक व्यक्ति, है ना, एक बच्चा अपने बड़े से बड़े के लोगों का सम्मान करने के लिए सीखता है कि बड़ों का सम्मान किया जाना चाहिए, है ना, अपने से बड़ों का सम्मान किया जाए तो वो सीखता है, उसके अंदर एक काइंड ऑफ़ हेजेमनी बन जाती है। शिक्षण संस्थाओं में डिसिप्लिन सिखाया जाता है, डिसिप्लिन सिखाया जाता है। ये सब एक प्रकार से राज्य के प्रति अपने आप को, राज्य के जो कानून है, नियम है, उनको पालन करने के लिए काइंड ऑफ़ व्यक्ति को तैयार किया जाता है। धार्मिक संस्थाएँ, चर्च वगैरह, ये सब क्या करती हैं, एक हेजेमनी क्रिएट करती हैं, है ना, और डिसिप्लिन व्यक्ति को बनाती हैं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टेट को का प्रयोग करे बिना ही लोग अपने आप में भयभीत रहें, लोग कानूनों का पालन करें। और फिर मीडिया तो महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। पॉलिटिकल सोसाइटी तो राजनीतिक समाज, इसमें सरकार आती है, पुलिस आती है, सेना आती है, न्यायपालिका आती है। ये सार्वजनिक संस्थाएं हैं, पब्लिक इंस्टीट्यूशंस हैं, और ये बल प्रयोग करती हैं, ये बल प्रयोग करती हैं, बल प्रयोग मूलक संरचनाएं हैं ये। तो और आगे पढ़ते हैं सिविल सोसाइटी। नागरिक समाज में समस्त निजी यानी गैर राजनीतिक संस्थाएं, फॉर एग्जाम्पल परिवार, स्कूल, विश्वविद्यालय, चर्च, क्लब तथा अन्य सामाजिक सांस्कृतिक संस्थाएं आती हैं। ये संस्थाएं किसी भी व्यक्ति के बौद्धिक विचारों का निर्माण करती हैं, बौद्धिक विचारों का निर्माण करती हैं। ये संरचनाएं बल प्रयोग के बजाय व्यक्ति का माइंड वॉश कर वैचारिक परिवर्तन करती हैं। तो स्कूल क्या करती है, आपको डिसिप्लिन सिखाती है, आपको बड़ों का सम्मान करना सिखाती है। फैमिली में भी यही होता है ना, पिता की अथॉरिटी को श्रेष्ठ माना जाता है, ये सब सिखाया जाता है। धीरे धीरे व्यक्ति एक काइंड ऑफ कैरेक्टर डेवलप कर लेता है, जहाँ पर वो अपने से बड़ी अथॉरिटी को काइंड ऑफ ओबे करने लगता है और उससे बाहर कभी नहीं जा पाता। या अप्रत्यक्ष प्रभुत्व का प्रयोग करती है। ये वैधता संस्थापक संरचनाएं हैं जो वैचारिक परिवर्तन द्वारा व्यक्ति के मन मस्तिष्क में पूंजीवादी मूल्यों और संस्कृति की पैठ व वैधता स्थापित करती हैं। फिर उदार व विकसित पूंजीवादी राज्य में ये संरचनाएं अत्यंत मजबूत होती हैं। ये सर्वहारा को पूंजीवादी मूल्य हृदयंगम करवा देती हैं, फलस्वरूप वह क्रांति नहीं करता। इसलिए ग्रामसी कहता है कि नागरिक समाज राज्य के पीछे खड़ी किले व मिट्टी के बांधों की शक्तिशाली प्रणाली है। ग्रामसी आगे लिखता है कि नागरिक समाज प्रारंभिक व आकारहीन है। जब राज्य कांपने लगता है तो नागरिक समाज का मजबूत ढांचा सामने आ जाता है। तो जब राज्य कांपने लगता है तो नागरिक समाज का मजबूत ढांचा सामने आ जाता है। राज्य किलों, बांधों व अन्य कृत्रिम रचनाओं की मजबूत व्यवस्था के चारों ओर केवल एक पानी की खाई है। नागरिक समाज को हम विचारात्मक राज्य संयंत्र यानी आइडियोलॉजिकल स्टेट अपरेटस कह सकते हैं। ग्रामसी के अनुसार राज्य में राजनीतिक व नागरिक समाज दोनों शामिल है। राजनीतिक समाज राजनीतिक समाज में सार्वजनिक संरचनाएं, फॉर एग्जांपल सरकार, सेना, पुलिस, न्यायालय आते हैं। ये बलमूलक संरचनाएं हैं, फोर्स स्ट्रक्चर हैं, जो अप्रत्य जो प्रत्यक्ष प्रभुत्व का प्रयोग करती हैं। ये संरचनाएं सामंती व पिछड़े समाजों में अत्यंत शक्तिशाली होती हैं। विकसित औद्योगिक पूंजीवादी समाजों में ये तब प्रकट होती हैं जब नागरिक समाज वैधता संस्था वैधता स्थापना में असफल हो जाता है। इस प्रकार नागरिक समाज सहमति उपलब्ध करवाता है और राजनीतिक समाज बल प्रयोग।
हेजमनी प्राधान्य क्या है? प्रधान या सांस्कृतिक प्रधान यानी कल्चरल हेजेमनी ग्रामसी की सबसे प्रसिद्ध संकल्पना है। ग्रामसी स्वयं स्वीकार करता है कि लेनिन ने उसे हेजेमनी की संकल्पना से परिचित करवाया, पर ग्रामसी ने इस संकल्पना का विस्तृत व मौलिक विश्लेषण किया है। ग्रामसी ने इस संकल्पना का विकास इसलिए किया ताकि उन कारणों को खोजा जा सके जो मार्क्स की मुख्य परिस्थापना के बावजूद औद्योगिक रूप से विकसित पश्चिमी यूरोपीय देशों में क्रांति नहीं होने दे रहे। विकसित पूंजीवादी देशों में सर्वहारा क्रांति न होने का कारण यह प्रभुत्ववादी वर्ग बुर्जुआ की सांस्कृतिक हेजेमनी, कल्चरल हेजेमनी है। हेजेमनी का तात्पर्य है प्रभुत्वशाली वर्ग की वह वैचारिक क्षमता जिसके माध्यम से वह प्रभुत्वहीन व उपाश्रित वर्गों यानी सबाल्टर्न सेक्शन को सहमति हासिल करता है। ग्रामसी की इस विचारधारा का केंद्रीय विचार क्या है? जनता शक्ति द्वारा शासित न होकर विचारों द्वारा शासित होती है। जनता शक्ति द्वारा शासित न होकर विचारों द्वारा शासित होती है। हालांकि हेजेमनी में सहमति गढ़ने की क्षमता अर्थात वैचारिक प्रभुत्व व शारीरिक बल द्वारा स्थापित प्रभुत्व दोनों आते हैं, पर ग्रामसी वैचारिक प्रभुत्व को ज़्यादा महत्वपूर्ण मानता है। अतः सांस्कृतिक वैचारिक साधनों के द्वारा समाज पर नियंत्रण करना ही हेजेमनी है। इस प्रकार हेजेमनी का तात्पर्य है वैचारिक परिवर्तन कर अर्थात माइंड वॉश कर सर्वहारा के दिमाग में यह बैठा देना कि विचार कि पूंजीवादी विचारधारा, पूंजीवादी मूल्य, पूंजीवादी व्यवस्था ही सबसे अच्छी है। वैचारिक परिवर्तन होने पर शोषित सर्वहारा पूंजीवादी व्यवस्था के खिलाफ क्रांति नहीं करते। वैचारिक परिवर्तन के बाद सर्वहारा पूंजीवादी संरचनाओं को हृदय से स्वीकार कर लेते हैं, अर्थात उसे सहमति व वैधता प्रदान कर देते हैं। वैचारिक परिवर्तन व सहमति निर्माण का यह कार्य नागरिक समाज, सिविल सोसाइटी की संस्थाएं करती हैं, अर्थात परिवार, स्कूल, विश्वविद्यालय, ट्रेड यूनियन, चर्च, मीडिया आदि गैर राजनीतिक संरचनाएं। इसलिए ग्रामसी नागरिक समाज को राज्य के पीछे खड़ी किलों और मिट्टी की बांधों की शक्तिशाली प्रणाली कहता है। उदाहरण, हम भारतीय अंग्रेजी भाषा, अंग्रेजी वेशभूषा और गोरी चमड़ी के प्रति जो जुनून रखते हैं उसका कारण पाश्चात्य हेजेमनी ही। भौगोलिक दृष्टि से अरब देश भारत के ठीक पश्चिम में पड़ते हैं, पर पाश्चात्य वैश्विक हेजेमनी के कारण हम उन्हें मध्य पूर्व, मिडिल ईस्ट के देश कहते हैं, मिडिल ईस्ट के देश कहते हैं। जबकि जो अरब के देश हैं हमारे वेस्ट में पड़ेंगे, लेकिन मिडिल ईस्ट क्यों कहते हैं? क्योंकि अमेरिका की तरफ से अगर देखा जाए तो वो मिडिल ईस्ट का एरिया ही हुआ, तो वेस्ट एशिया कहने के बजाय हम लोग उसे मिडिल ईस्ट कहते हैं। ये हेजमनी किसकी? पाश्चात्य वैश्विक वर्ग की हेजमनी। ग्रामसी कहते हैं कि इस बुर्जुआ हेजमनी से मुक्त होने के लिए विरोधी सर्वहारा हेजमनी का निर्माण करना होगा। इसके लिए नागरिक समाज में घुसपैठ करनी होगी और यह कार्य सर्वहारा के बुद्धिजीवी, जिन्हें वह जैविक बुद्धिजीवी ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल कहता है, तथा आधुनिक राजकुमार करेंगे, मॉडर्न प्रिंस करेंगे।
इसके लिए स्थितियों का युद्ध बार ऑफ़ पोजीशन करना होगा। जब तक सांस्कृतिक हेजिमनी बुर्जुआ वर्ग के हाथों में रहेगी, तब तक सर्वहारा वर्ग असंभव है। राज्य शक्ति पर नियंत्रण के लिए नागरिक समाज में हेजिमनी आवश्यक है। ग्रामसी दो प्रकार के बुद्धिजीवियों को मानता है, परंपरागत बुद्धिजीवी और जैविक बुद्धिजीवी। तो एक तो ट्रेडिशनल इंटेलेक्चुअल्स होंगे और दूसरे ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल्स होंगे। ग्रामसी के अनुसार बुद्धिजीवी वर्ग के निर्माण के लिए उत्तरदायी तत्व है उत्पादन का ढांचा, यानी उत्पादन प्रक्रिया। सामंती समाज में अलग प्रकार के बुद्धिजीवी थे क्योंकि वो समाज किस पर आधारित था। औद्योगिक क्रांति के बाद बुर्जुआ समाज में प्रशासकों, विद्वानों, कलाकारों, दार्शनिकों का एक नया बुद्धिजीवी वर्ग तैयार हो गया है जो सामंतवाद का विरोधी था। इस प्रकार उत्पादन के साधनों बुद्धिजीवियों का निर्धारण करते हैं। परंपरागत बुद्धिजीवी और जैविक बुद्धिजीवी यानी ट्रेडिशनल इंटेलेक्चुअल्स और ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल्स देखते हैं। सामाजिक परिवर्तन में बुद्धिजीवी की महत्वपूर्ण भूमिका या विचार ग्रामसी ने बेनेडेटो क्रोसे से लिया, याद रखिए किससे लिया है? बेनेडेटो क्रोसो से। ग्रामसी के अनुसार प्रधान यानी हेजमनी की स्थापना में बुद्धिजीवियों की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण होती है। ये नागरिक समाज की संरचनाओं के माध्यम से जन सहमति व प्रभुत्वशाली वर्ग के लिए वैधता का निर्माण करते हैं। ग्रामसी के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति दार्शनिक व बुद्धिजीवी होता है, तो ऑल मेन are philosopher, पर प्रत्येक बुद्धिजीवी बुद्धिजीवी का कार्य नहीं करता है ना। प्रत्येक व्यक्ति दार्शनिक व बुद्धिजीवी तो होता है, ऑल मेन are philosopher, लेकिन हर व्यक्ति, हर बुद्धिजीवी बुद्धिजीवी का कार्य नहीं करता। पारंपरिक बुद्धिजीवी कौन है, ट्रेडिशनल इंटेलेक्चुअल्स कौन है? तो ये बुद्धिजीवी अपने समाज व वर्ण व्यवस्था से बाहर रहकर स्वतंत्र रूप से कार्य करते हैं। धनोपार्जन करने वाले ये बुद्धिजीवी स्थापित व्यवस्था के समर्थक होते हैं तथा यथास्थिति बनाए रखना चाहते हैं। परंपरागत बुद्धिजीवियों में साहित्यकार, वैज्ञानिक, दार्शनिक, अनुष्ठान करने वाले पादरी वगैरह शामिल हैं। जैविक या सावयवी बुद्धिजीवी ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल्स, तो जैविक बुद्धिजीवी उत्पादन प्रक्रिया में आए परिवर्तनों के कारण पैदा होते हैं। उत्पादन प्रक्रिया में जब परिवर्तन आता है तो नए वर्ग, उदाहरण सामंती समाज के वर्ग सामंत व किसान तदुपरांत औद्योगिक समाज के वर्ग बुजुर्ग बुर्जुआ व सर्वहारा तथा नए बुद्धिजीवी, नए जैविक बुद्धिजीवी पैदा होते हैं। इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के बाद बुर्जुआ वर्ग के जैविक बुद्धिजीवी पैदा हुए। सावयव बुद्धिजीवी अपने वर्ग से अभिन्न रूप से जुड़ा होता है। वह प्रेक्सिस की अवधारणा का पालन करता है, सिद्धांतों का व्यवहार में क्रियान्वयन, turning turning theories into practice. सावयव बुद्धिजीवी यानी ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल्स नागरिक समाज की संस्थाओं के माध्यम से हेजमनी प्रधान की स्थापना करता है। वह अपने वर्ग व स्वामियों के लिए सहमति व वैचारिक समर्थन जुटाता है तथा वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है। ग्रामसी का मानना है कि अगर विकसित पूंजीवादी देशों में से बुर्जुआ व्यवस्था को उखाड़ना है तो सर्वहारा वर्ग को स्वयं के सावयवी बुद्धिजीवी पैदा करने होंगे जो नागरिक समाज में घुसपैठ करेंगे। ग्रामसी सामयाबी बुद्धिजीवी के बारे में कहता है कि यह व्यवहारिक जीवन का सक्रिय साझेदार, निर्माता, संगठनकर्ता व निरंतर समझाने वाला होता है, मात्र भाषण करता या बागपटु नहीं। क्योंकि विपरीत परिस्थितियों, गरीब व शोषण की वजह से सर्वहारा के स्वयं के सावयवी बुद्धिजीवियों का निर्माण कठिन है, अतः साम्य साम्यवादी दल के रूप में एक सामूहिक व्यक्तित्व का निर्माण करना होगा, जो इस अभाव को दूर करेगा। ग्रामसी इस सामूहिक व्यक्तित्व को आधुनिक राजकुमार कहता है। बुर्जुआ वर्ग के जैविक बुद्धिजीवी स्वयं को संगठित रखकर अपने वर्ग का समाज पर प्राधान्य बनाए रखते हैं, जबकि सर्वहारा वर्ग के बुद्धिजीवी दलीय संगठन के अधीन रहकर ही कार्य करते हैं। अतः सर्वहारा वर्ग के बुद्धिजीवी सामूहिक बुद्धिजीवी होते हैं। इस वर्ग के बुद्धिजीवी राजसत्ता हासिल करने के बाद ही स्वयं को जैविक बुद्धिजीवियों की श्रेणी में ला सकते हैं। राजसत्ता प्राप्ति से पूर्व प्रधान स्थापना का कार्य साम्यवादी दल आधुनिक राजकुमार करेंगे। साम्यवादी दल यही कम्युनिस्ट पार्टी। तो जो मॉडर्न प्रिंस होगा, कौन होगा? कम्युनिस्ट पार्टी होगी। इस प्रकार ग्रामसी का मानना है कि समाज में कोई परिवर्तन करना हो, आंदोलन करना हो या क्रांति करनी हो बिना जैविक बुद्धिजीवियों के संभव नहीं। पारंपरिक व जैविक बुद्धिजीवी के अलावा ग्रामसी ने बुद्धिजीवियों की ग्रामीण बुद्धिजीवी और शहरी बुद्धिजीवी में भी बांटा है बुद्धिजीवियों को। आधुनिक राजकुमार मॉडर्न प्रिंस तो ग्रामसी की आधुनिक राजकुमार की अवधारणा इटली के राजनीतिक चिंतक मैकियावेली के प्रिंस की अवधारणा से प्रभावित है। मॉडर्न प्रिंस भी प्रिंस की तरह रक्षात्मक व रचनात्मक भूमिका निभाता है। ग्रामसी का आधुनिक राजकुमार साम्यवादी दल कम्युनिस्ट पार्टी है। मॉडर्न प्रिंस लेनिन के व्यवसायिक क्रांतिकारियों का हरावल दस्ता यानी वैनगार्ड ऑफ़ रिवोल्यूशन के तुल्य है, जो सर्वहारा वर्ग को शिक्षित करता है, सर्वहारा आंदोलनों का मार्गदर्शन व नेतृत्व करता है। जहाँ मार्क्स कहता है कि वर्ग में चेतना स्वतः आती है, वहीं लेनिन की तरह ग्रामसी भी स्वीकार करता है, चेतना स्वतः नहीं आती बल्कि सरकार से लानी पड़ती। सर्वहारा में वर्गीय चेतना क्लास कॉन्शियसनेस का निर्माण मॉडर्न प्रिंस करता है। यह सर्वहारा और शोषित वर्ग की वैचारिक शक्ति का यह सर्वहारा व शोषित वर्ग की वैचारिक शक्ति प्रबल कर उनको पूंजीपतियों के विरुद्ध संघर्ष के लिए तैयार करता यही मॉडर्न प्रिंस तथा जैविक बुद्धिजीवी बुर्जुआ समाज के विरुद्ध स्थितियों का युद्ध बारह पोजीशन करता है। ग्रामसी ने अपनी दलीय दल संबंधी अवधारणा का निर्माण मैकियावेली, मार्क्स तथा लेनिन के विचारों के आधार पर किया। यह राजनीतिक दल आधुनिक राजकुमार सर्वहारा वर्ग का नेतृत्व करता है तथा बुर्जुआ वर्ग का अंत करता है। स्थितियों का युद्ध व गतिशील युद्ध, war of position and war of manoeuvre. इसका तात्पर्य है क्रांति एंड रिवोल्यूशन दो प्रकार होती है, क्रमशः वैचारिक क्रांति और प्रत्यक्ष क्रांति। वैचारिक क्रांति को स्थितियों का युद्ध तथा प्रत्यक्ष क्रांति को गतिशील युद्ध या दांव पेच का युद्ध कहा जाता है। ये सैन्य शब्दावली है। गतिशील या दांव पेच का युद्ध, वार ऑफ़ मैन्यूवर, ये क्या है? तो इसमें दो वर्ग आमने सामने सीधा लड़ते हैं। नागरिक समाज के बजाय राजनीतिक संरचनाएँ, फॉर एग्जाम्पल सेना, पुलिस आदि, इसमें केंद्रीय भूमिका निभाती। सामंती, कृषि प्रधान, अशिक्षित और औद्योगिक रूप से पिछड़े देशों में यह क्रांति संभव।
रूस की बोल्शेविक क्रांति जो कि अठारह सौ, जो कि उन्नीस सौ सत्रह में हुई थी, गतिशील युद्ध का उदाहरण है। ग्रामसी ने इसे आर्थिक शक्तियों पर संकल्प शक्ति की जीत कहा है। यह सक्रिय क्रांति है, एक्टिव रेवोल्यूशन, एक्टिव रेवोल्यूशन। स्थितियों का युद्ध, वार ऑफ पोजीशन, यह वैचारिक व सांस्कृतिक युद्ध है। इसमें सर्वहारा के जैविक बुद्धिजीवी नागरिक समाज की संस्थाओं के माध्यम से साम्यवादी मूल्यों के प्रति जनसहमति का निर्माण करते हैं। पश्चिम के विकसित औद्योगिक पूंजीवादी देशों में पहले वार ऑफ पोजीशन लड़नी होगी, फिर वार ऑफ मैन्यूवर होगी, यानी दोहरी रणनीति अपनानी होगी। सरल शब्दों में उन्नत पूंजीवादी देशों में साम्यवादियों को पहले परिवार, स्कूल, विश्वविद्यालयों, धार्मिक, सांस्कृतिक संस्थाओं में घुसकर आमजन में वैचारिक परिवर्तन करना होगा। सबसे पहले मेंटल रेवोल्यूशन लाना होगा और लोगों की विचारधाराओं को चेंज करना होगा। जो पूंजीपति वर्ग की विचारधारा है, जो उनकी हेजमनी है, उसको डिस्ट्रॉय करना होगा, जैसा कि गांधी ने किया था। और अंग्रेज़ों की काइंड ऑफ जो वाइट मैन बर्डन की थ्योरी थी उसको नकार कर, है ना, अंग्रेज इनविंसिबल हैं, उन्हें कभी हराया नहीं जा सकता है, उसको दबा कर और लोगों के जनमानस में पहले एक रेवोल्यूशन, है ना, war of war of position लड़ा, लोगों को तैयार किया उस रिवोल्यूशन के लिए। गांधी को पता था कि सीधे सीधे अंग्रेज़ों से लड़ा नहीं जा सकता, है ना, वार ऑफ मैन्यूवर नहीं की जा सकती, तो पहले वार ऑफ पोजीशन की गई, है ना, सभी संस्थाओं में आ, अपने लोगों को बिठाया गया, है ना, वहाँ पर लोगों के माइंड वाश किए गए। Mind wash in the sense कि पॉजिटिव सेंस में लोगों को बताया गया कि अंग्रेज़ों को हराया जा सकता है, है ना, अंग्रेज इनविंसिबल नहीं है और जो वाइट मैन बर्डन की थ्योरी है ये सब झूठी है, है ना। तो गांधी शुरू से ही आंदोलन करते जाते हैं, करते जाते हैं और अंतिम में हाँ क्या कहते हैं गांधी अहिंसावादी थे। नहीं, गांधी अहिंसावादी नहीं थे, उनको उनको पता था कि डायरेक्ट वार अंग्रेजों से नहीं लड़ा जा सकता, इसलिए वार ऑफ पोजीशन होगी। जब लोगों के अंदर चेतना आ जाएगी तब आप डायरेक्ट युद्ध के लिए जाइए ना, कौन रोकता है आपको। फिर करो या मरो नारा दिया। कितना रणनीति से, दोहरी रणनीति से गांधी ने काम किया है। तो गांधी के जो काइंड ऑफ जो हालांकि गांधी प्रभावित थे नहीं प्रभावित थे तो नहीं पता है, लेकिन ये जो गांधी ने रणनीति अपनाई है इसका ग्रामसी ने वर्णन किया है। ये बात चलिए, इसे ही ग्रामसी निष्क्रिय क्रांति यानी पैसिव रेवोल्यूशन कहता है। इसमें सीधा हमला नहीं किया जाता, बल्कि सीजरवाद की तरह जनता के मस्तिष्क व हृदय पर नियंत्रण का निरंतर प्रयास किया जाता है। गांधी क्या कर रहे थे? नमक आंदोलन चलाया, है ना, साल्ट मूवमेंट। साल्ट एक ऐसा पदार्थ है जो हर व्यक्ति से जुड़ा हुआ है, एक अमीर हो गरीब हो हर व्यक्ति उससे जुड़ जाएगा। तो गांधी जी ने मस्तिष्क व हृदय पर नियंत्रण का निरंतर प्रयास किया जनता के। कार्ल मार्क्स के आर्थिक निर्धारणवाद यानी इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म की आलोचना करते हुए ग्रामसी कहता है कि पश्चिम के उन्नत पूंजीवाद में सिर्फ आर्थिक शोषण का नारा लगाकर मात्र अर्थशास्त्र समझाकर ही क्रांति नहीं करवाई जाती।
क्योंकि हेजमनी के कारण मजदूर वर्ग पूंजीवादी व्यवस्था को स्वाभाविक व अच्छा मानते हैं। अतः मार्क्सवादियों को अर्थशास्त्र के मोहजाल से निकलकर संस्कृति, साहित्य, दर्शन, धर्म, शिक्षा, परिवार, मीडिया आदि सभी क्षेत्रों में पूंजीवाद को पछाड़ना होगा। ऐतिहासिक गुट, हिस्टोरिकल ब्लॉक। तो यह संकल्पना ग्रामसी ने फ्रेंच समाजवादी जॉर्ज सोरेल से ली है। ऐतिहासिक ब्लॉक का तात्पर्य सजातीय राजनीतिक और आर्थिक गठबंधन। यह अवधारणा आधार व संरचनाओं को आपस में जोड़ती है। समाज में हेजमनी के लिए आर्थिक शक्तियों और राजनीतिक शक्तियों में सामंजस्य हो जाता है तथा आम सहमति के निर्माण के लिए दूसरे सामाजिक वर्गों व राजनीतिक दलों से गठबंधन स्थापित किए जाते हैं। आर्थिक पूंजीवाद के खिलाफ आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक व वैचारिक शक्तियों में एकता। साधारण शब्दों में समाज पर वर्चस्व की स्थापना के लिए आर्थिक तत्वों व नागरिक समाज तथा राजनीतिक समाज की संरचनाओं का आपसी गठबंधन। फैक्ट्री काउंसिल्स, ये क्या है? इसका संबंध उद्योगों का मजदूरों द्वारा प्रबंधन से है। यह फ्रांसीसी समाजवादी जॉर्ज सोरेल के सिंडिकलिज्म के समतुल्य है। राज्य की सापेक्ष स्वायत्तता, relative autonomy of state. Karl Marx राज्य को स्वायत्त नहीं मानता, बल्कि राजनीतिक शक्ति को आर्थिक शक्ति के अधीन मानता है। लेकिन अपनी पुस्तक the eighteenth Brumaire of Louis Bonaparte अठारह सौ बावन में एक बिल्कुल अलग ही बात कहता है कि राज्य तुलनात्मक रूप से स्वायत्त होता है तथा राज्य समाज पर अपनी इच्छा थोपने में समर्थ है। बाकी अपनी सभी पुस्तकों में मार्क्स राज्य को अधिसंरचना मानता है, जो आधार आर्थिक प्रणालियों पर निर्भर है, स्वायत्त नहीं है। मार्क्स के अनुसार राज्य पूंजीपति वर्ग की कार्य समिति है। State is a executive committee of bourgeois. Marx के विपरीत ग्रामसी राज्य की सापेक्षिक स्वायत्तता को स्वीकार कर नव मार्क्सवाद का अग्रणी बन जाता है। राज्य नागरिक समाज व राजनीतिक समाज के मध्य से आर्थिक प्रणाली यानी आधार को भी प्रभावित कर सकता। मार्क्स के अनुसार आधार अधिसंरचना को बनाता संवारता है, जबकि ग्रामसी के अनुसार अधिसंरचना भी आधार पर अपनी छाप छोड़ती है। संरचनावादी मार्क्सवादी विचारक लुई अल्थ्यूजर फ्रांस के थे ये। वे अपनी पुस्तक फॉर मार्क्स फॉर मार्क्स ये मार्क्स नहीं है, मार्क्स मतलब मार्क्स मार्क्स नहीं है, मार्क्स में राज्य की स्वायत्तता को स्वीकार करता है। वह भी संरचना के दो भाग बताता है, दमनात्मक राज्य उपकरण repressive state apparatus, for example police, सेना, न्यायालय, वैचारिक राज्य उपकरण यानी आइडियोलॉजिकल स्टेट अपरेटस, इसमें परिवार, स्कूल, चर्च, मीडिया आदि आती हैं। संरचनावादी मार्क्सवादी निकोलस पोलांजा ये फ्रांस के हैं, अपनी पुस्तक the political power and the social class, the political power and the social class उन्नीस सौ तिहत्तर में राज्य के सापेक्ष स्वायत्तता का पक्ष लेता है तथा कहता है कि राज्य पूंजीवादी वर्ग से स्वायत्त। गांधी के आंदोलन और ग्रामसी।
तो गांधी ने अपनी कैदी सॉरी ग्रामसी ने अपनी कैदी की डायरी प्रिजन नोटबुक में गांधी के नेतृत्व में चल रहे उपनिवेशवाद विरोधी आंदोलन की भी व्याख्या की है। ग्रामसी के अनुसार गांधीवादी आंदोलन मिश्रित संघर्षों के प्रतिबिंब है। वे मूल रूप से सैनिक चरित्र हैं, सैनिक चरित्र के हैं जो मुख्यतः राजनीतिक धरातल पर लड़े जा रहे हैं। गांधी की प्रशंसा में वे लिखते हैं कि गांधी का निष्क्रिय प्रतिरोध, पैसिव रेजिस्टेंस, असहयोग, बायकॉट आदि स्थितियों का युद्ध है, यानी वार ऑफ पोजीशन है, जो कुछ मौकों पर गतिशील युद्ध, वार ऑफ मैनूवर, हड़ताल आदि बन जाता है और गुप्त युद्ध के लिए हथियार इकट्ठे करने का काम भी चलता रहता है। बुद्धि का निराशावाद, इच्छा शक्ति का आशावाद। ग्रामसी के प्रिजन नोटबुक में वर्णित इस प्रसिद्ध वाक्य का अंग्रेजी अनुवाद है pessimism of intellect, pessimism of intellect and optimism of the will. बुद्धि का निराशावाद का अर्थ है बुद्धिमान या वैज्ञानिक होना, दुनिया को वैसा ही देखना जैसी वह वास्तव में है, न कि इसमें परिवर्तन और सुधार की सोचना। इस प्रकार बुद्धि का निराशावाद का अर्थ हुआ यथास्थितिवादी यानी स्टेटस को होना। इच्छा शक्ति का आशावाद का तात्पर्य है नई व कठिन चीज़ों को आजमाने का साहस तथा दुनिया को सकारात्मक रूप से बदलने की इच्छा शक्ति। यह वाक्य तत्कालीन इटली की राजनीतिक दुर्दशा को प्रकट करता है, जहां जब वहां मुसोलिनी की फासिस्ट निरंकुशता को अधिकांश ने स्वीकार कर लिया तथा वे निराशा के कारण बदलावों के प्रति नाउम्मीद हो गए। पर ग्रामसी कम्युनिस्ट पार्टी के कार्यकर्ताओं ने आह्वान करते हैं कि तो ग्रामसी कम्युनिस्ट पार्टी के कार्यकर्ताओं से आह्वान करते हैं कि वे अपनी इच्छा शक्ति को बनाए रखें, क्योंकि इच्छा शक्ति से कोई भी बदलाव लाया जा सकता है। मार्क्स की घोषणा के विपरीत रूसी क्रांति संकल्प शक्ति की जीत का उदाहरण है। ग्रामसी द्वारा फांसीवाद का विश्लेषण। ग्रामसी के अनुसार फांसीवाद यानी फासिज्म शक्ति पर आधारित दर्शन है, अतः यह सांस्कृतिक हेजमनी प्राधान्य से के संकट से जूझ रहा है। इटली की जनता पर इसका वैचारिक प्रभुत्व नहीं है, केवल आतंक यानी राजनीतिक प्रभुत्व है। फांसीवाद का विश्लेषण करते हुए ग्रामसी ने तीन अवधारणाएं विकसित की। पहले सीजरवाद, दूसरा संघर्षण का युद्ध और तीसरा निष्क्रिय क्रांति। तो पहला है सीजरवाद, सीजरिज्म। सीजरवाद एक ऐसी व्यवस्था का प्रतीक है जिसमें अज्ञात शक्तियों द्वारा राजनीतिक प्रभुत्व स्थापित करके प्रधान हेजमनी के संकटकालीन व्यवस्था में स्थिर संतुलन कायम किया जाता है। संघर्षण का युद्ध, वार ऑफ एट्रिशन, इसका तात्पर्य है कि फांसीवाद को उखाड़ने के लिए साम्यवादियों को अन्य समूहों के साथ अन्य समूहों को साथ लेकर लड़ाई लड़नी होगी, व्यापक जनसमर्थन जुटाना होगा। निष्क्रिय क्रांति, पैसिव रिवोल्यूशन। तो ग्रामसी के अनुसार फांसीवादी समाज में विरोध का सक्रिय व संगठित प्रतिरोध अत्यधिक जटिल है, अतः यह निष्क्रिय क्रांति ही संभव। ग्रामसी ने फांसीवाद में निष्क्रिय क्रांति को महत्वपूर्ण माना है। यह क्रांति प्रत्यक्ष कार्यवाही, डायरेक्ट एक्शन की समर्थक नहीं है, बल्कि स्थिति के युद्ध यानी वार ऑफ।
तो हम नेक्स्ट है नवग्रामसीवाद, नियो ग्रामसिज्म। नवग्रामसीवाद को विमर्श विश्लेषण उपागम, डिस्कर्स एनालिसिस अप्रोच भी कहते हैं। यह नव मार्क्सवादी सिद्धांत का एक उपागम है। विमर्श विश्लेषण उपागम का विकास 1970 के बाद हुआ, जब निकोलस पोलांजा और जेम्स जॉल आदि विद्वानों ने मार्क्सवाद व ग्रामसीवाद का समन्वय किया। नवग्राम्सवादी हेगेलियन मार्क्सवाद से प्रभावित हैं, जो मार्क्स के आर्थिक निर्धारणवाद तथा द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का विरोध करता है तथा ग्रामसी के सांस्कृतिक और वैचारिक प्राधान्य हेजमनी का समर्थन करता है। विमर्श यानी डिस्कर्स या डिस्कोर्स, तो डिस्कोर्स क्या है? डिस्कोर्स का, डिस्कोर्स का क्या तात्पर्य होता है कि सामाजिक जीवन के किसी विशेष क्षेत्र में सोचने की पद्धति। अमेरिकन गोरे काली चमड़ी वालों के लिए यह सोचते हैं कि वे स्वभावतः अशिक्षित, गरीब व अपराधी होते हैं। इस प्रकार की नस्लवादी सोच जो एक खास समाज यानी गोरा समाज की है, विमर्श है, डिस्कोर्स है। जिस प्रकार अमेरिकन समाज में रंग भेद का एक विमर्श है, वैसे ही भारतीय समाज में भ्रष्टाचार एक विमर्श है, डिस्कोर्स है। आम भारतीय सोचता है कि सरकारी कार्मिक, पुलिस व राजनेता भ्रष्टाचारी होते हैं, यही विमर्श है, यही डिस्कोर्स। विमर्श सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। उन्नीस सौ सत्तर के बाद ग्रामसी के मार्क्सवादी विचारों को इसी तरह सही व गलत की कसौटी पर कसा गया। ग्रामसी के विमर्श का विश्लेषण किया गया। इस विमर्श का विश्लेषण इस प्रकार है। पहला, प्रजातांत्रिक व्यवस्था समाजवादी समाज के निर्माण में सहायक हो सकती है। मार्क्स प्रजातंत्र को पूंजीवाद का जनक मानता था, जबकि ग्रामसी ने इसके विपरीत प्रजातंत्र को समाजवाद की स्थापना में सहायक माना। नव ग्रामसीवाद भी इसे स्वीकार करते हैं। ग्रामसी का विश्लेषण जटिल पूंजीवादी समाजों को समझने में सहायक है, जबकि रूढ़िवादी मार्क्सवाद ऐसे समाजों के विश्लेषण में असफल है। विमर्श विश्लेषणवादी यानी नवग्रामसीवादी विचारक आर्थिक तत्वों के साथ साथ विचारधारा, भाषा, संस्कृति जैसे गैर आर्थिक तत्वों को भी महत्वपूर्ण मानते हैं। समाज की संरचना में परिवर्तन आर्थिक कारणों से नहीं बल्कि हेजमनिक कारकों से भी होते हैं। इस प्रकार विमर्श विश्लेषण उपागम उत्तर मार्क्सवादी तथा ग्रामसीवादी है। यह उपागम बहुलवादी प्लूरलिस्ट केवल आर्थिक निर्धारणवादी नहीं है, इकोनॉमिक डिटर्मिनिस्ट नहीं है केवल। मार्क्स ने मार्क्स से कम तथा ग्रामसी से ज़्यादा प्रभावित है। राजनीतिक समाजशास्त्र में ग्रामसी ग्रामसीवादी निकोलस पोलांजा। भाषाई विज्ञान में विमर्श विश्लेषणवादी विचारक क्ला लाउ क्ला लाउ है और मौफे, क्ला लाउ और मौफे। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में नव ग्रामसवादी, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में नियो ग्रामसियन कौन है? रॉबर्ट कॉक्स हैं, स्टीफन गिल हैं और मार्क रूपर्ट हैं, मार्क रूपर्ट। तो इनके बारे में पढ़ेंगे, रॉबर्ट कॉक्स के बारे में और ये सब थिंकरों के बारे में जब न्यू ग्रामसीज्म पढ़ेंगे इंटरनेशनल रिलेशन में। हालाँकि ब्रीफ ब्रीफ में इनका वर्णन देख लेते हैं। तो रॉबर्ट कॉक्स ने ग्रामसीवाद का प्रयोग अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक अर्थशास्त्र, इंटरनेशनल पॉलिटिकल इकोनॉमी में किया है। स्टीफन गिल ने सीमा पारी वर्चस्व यानी ट्रांस ट्रांसनेशनल हेजेमनी पर ध्यान केंद्रित किया है। रॉबर्ट कॉक्स की पुस्तक है production power and world order, production power and world order colon social forces in the making of history, social forces in the making of history उन्नीस सौ सतासी। मार्क रूपर्ट ने उन्नीस सौ पंचानवे में मार्क्सवाद से प्रभावित हो अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक अर्थशास्त्र से संबंधित महत्वपूर्ण पुस्तक लिखी, producing hegemony colon the politics of mass production and American global power. Praxis की अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ प्रैक्सिस। प्रैक्सिस शब्द एक ग्रीक शब्द है, इसका तात्पर्य है अभ्यास या कार्यवाही। प्लेटो, अरस्तु, Kant, Karl Marx, Gramsci, Jean Paul Sartre और अन्ना हरेंड आदि विचारकों ने इस अवधारणा को विभिन्न संदर्भों में वर्णित किया। प्राचीन प्राचीन यूनान में स्वतंत्र नागरिकों की सार्वजनिक गतिविधियों के लिए इस शब्द का प्रयोग किया जाता था। अरस्तु ने मानव की गतिविधियाँ तीन प्रकार की बताई। पहला थ्योरिया यानी थिंकिंग, यानी सिद्धांत या लक्ष्य के बारे में सोचना। दूसरा है पोइसिस यानी मेकिंग, उस सिद्धांत को निश्चित करना या निर्माण करना। फिर है प्रैक्सिस यानी डूइंग, तो सिद्धांत या लक्ष्य को कार्य रूप देना यानी सिद्धांत को व्यवहार में ढालना। अरस्तु के अनुसार प्रैक्सिस भी दो प्रकार की होती है, यूप्रेक्सिया यानी गुड प्रैक्सिस यानी अच्छी सद्गुणी गतिविधि, और डाइप्रेक्सिया यानी बैड प्रैक्सिस बुरी गतिविधियाँ। Praxis equal to action, theory, theory को converting theory into action, then action, reflection and then theory, then मतलब ये चलता रहेगा। तो थ्योरी को एक्शन में आप बदलिए, है ना, एक्शन से रिफ्लेक्शन होगा, फिर फिर से थ्योरी और फिर से एक्शन, ये लोप चलता रहेगा। आधुनिक राजनीतिक विचारकों में कार्ल मार्क्स ने प्रैक्सिस की अवधारणा पर काफ़ी बल दिया है। मार्क्स के दर्शन से पहले दर्शन सिद्धांत व राजनीति व्यवहार को अलग रखने की परंपरा थी, पर मार्क्स ने कहा कि दर्शन व राजनीति एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, इसलिए इन्हें अलग नहीं किया जा सकता। उन्होंने सिद्धांत व व्यवहार की एकरूपता पर बल दिया। मार्क्स ने अपनी पुस्तक thesis on fire thesis on Feuerbach thesis on Feuerbach 1845 में लिखा कि दार्शनिकों ने केवल संसार की व्याख्या की है, आवश्यकता है कि संसार को बदलने की। अर्थात दर्शन का अंतिम कार्य केवल वास्तविकता को समझना ही नहीं बल्कि उसे बदलना भी है। सुंदर गुलाबों की कल्पना ही पर्याप्त नहीं है, बल्कि इसके लिए भूमि व खाद पानी की व्यवस्था भी करना चाहिए। मार्क्स की सॉरी ग्रामसी भी मार्क्स की तरह यही मानते हैं कि दार्शनिक राजनीतिक दर्शन राजनीतिक और व्यवहारिक होना चाहिए। ग्रामसी का कहना है कि यदि यदि दर्शन वास्तविक है तो उसे राजनीतिक भी होना चाहिए। हाँ, तो if philosophy is real it should be political.
इसलिए वास्तविक दार्शनिक वही होगा जिसे राजनीति का ज्ञान। जीन पॉल सार्त्र ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक Critique of Dialectical Reason, Critique of Dialectical Reason 1960 में आती है, में प्रैक्सिस को आवश्यक मानते हैं। वहीं हना आरेंट ने अपनी पुस्तक ऑन द ह्यूमन कंडीशन उन्नीस सौ अंठावन में अच्छे समाज के निर्माण के लिए और स्वतंत्रता की रक्षा के लिए सार्वजनिक क्षेत्र में मानव की सक्रिय सहभागिता को आवश्यक मानती है। यह मानवीय गतिविधियों के तीन प्रकार बताती है: लेबर, श्रम, वर्क, कार्य, एक्शन, गतिविधि। गतिविधि प्रैक्सिस का पर्याय। तो चलिए दोस्तों, यहाँ से ये चैप्टर समाप्त होता है ग्रामसी का। तो आगे नेक्स्ट थिंकर के बारे में पढ़ेंगे। तो अगर आपको दोस्तों सीरीज अच्छी लग रही है और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक और सब्सक्राइब करें दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाएँ जिससे कि और अच्छे अच्छे इनिशिएटिव आ सकें। तो मिलते हैं अगले सीरीज में, तब तक के लिए good bye, thank you, thank you very much for discussion.